हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखने जा रहे हैं how to connect your Hostinger email to Gmail. जी हाँ गाइस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो मैंने जितना भी स्टेप्स आज हमें उस लगने वाला है उसको अचीव करने के लिए एकदम अच्छे से मैंने पूरा स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे लिख के होस्ट कर दिया है। लिंक मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सेकंड, इससे पहले ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बनाया था कि होस्टिंगर में अगर आप कोई भी वेब होस्टिंग, वीपीएस या क्लाउड बाई करते हो तो आपको free domain, free SSL certificate and free आपको ईमेल्स मिलता है, ठीक है। अब ईमेल बहुत इंपॉर्टेंट है, एक professional email, लेट से मेरा Thapa Technical चैनल है तो मैं चाहूँगा contact at the rate Thapa technical dot com, मतलब मज़ा आ रहा है सुनने में, एक प्रोफेशनल वाला फील हो रहा है, राइट। तो मैंने इस वीडियो में आपको पूरा बताया था कि कैसे आप आपका हंड्रेड से ज़्यादा फ्री professional emails क्रिएट कर सकते हो अपने कंपनी का, जो भी आपने नाम से लिया होगा, ठीक है। अब उसमें बहुतों को एक चीज़ ये लगा, काश कि ये जो मैंने ईमेल क्रिएट किया, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने यहाँ पे उसको क्रिएट किया हुआ है, जो कोडिफायर मेरे कंपनी का नाम है, प्राइवेट लिमिटेड कोडिफायर, जिसमें हम आईटी ट्रेनिंग, अगर आपको कोई भी वेबसाइट क्रिएट करवाना हो या वेब डिज़ाइन बनवाना हो, कोई भी एप्लीकेशन कॉलेज का भी, तो वो हम काम करते हैं कोडिफायर में, ठीक है। आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो contact at the rate Codifier dot com. अब मेरे मन में ये था एंड आप लोगों के मन में भी होगा, यार काश मुझे हर बार होस्टिंगर के वेब मेल पे ना जाना पड़े, अगर किसी तरीके से मैं अगर कंपोज पे क्लिक करूं एंड यहाँ पे ध्यान से देखना, बूम गाइस, सी ये देख पा रहे हो यहाँ पे मेरे पास ऑप्शन आ गया। मैंने अपने होस्टिंगर का जो ईमेल आईडी है उसको Gmail से मैंने कनेक्ट कर दी। अब अगर मैं यहाँ पे जाके इसको सेलेक्ट करता हूँ एंड दिस इज इट, मेरा काम खत्म। तो अब ये जो मैं मैसेज कुछ भी लिख के अगर सेंड पे क्लिक करूंगा तो वो contact at the rate Codifier dot com की तरफ से उनको जाएगा। लोगों को ये लगेगा कि मैंने होस्टिंगर की तरफ से भेजा, बट मैं नॉर्मल Gmail के थ्रू कर रहा हूँ। तो ये मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ठीक है। ऑलराइट गाइस, आई होप आपको पता चल गया होगा आज, आज इस वीडियो का मकसद। तो बिना किसी देर का अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड गाइस, मेरे पास आप लोगों के लिए एक स्पेशल कूपन कोड है where you will get extra ten percent discount on existing discount. वो मैं आपको एट द एंड में बताता हूँ, लेकिन उससे पहले आज हम इसको पहले कंप्लीट करते हैं, फिर मैं आपको एंड में बताता हूँ स्पेशल कूपन कोड, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा, सबसे पहला स्टेप यहाँ पे हम देख लेते हैं एंड डैट इज, मैं जूम कर लेता हूँ कि सबसे पहले होस्टिंगर पे लॉगिन करना होगा, ठीक है। ऑलराइट, सो गाइस आप देख सकते हो कि मैंने होस्टिंगर पे लॉगिन कर ली, ठीक है। देन नेविगेट टू ईमेल का tab, select your email and फिर आपको कनेक्शन डिटेल्स पे जाना है, एक्सेस कनेक्शन डिटेल्स, पूरा स्टेप बाय स्टेप लिखा हुआ है मैंने, मैं बता देता हूँ, ठीक है। इस तरीके से आप आ गए, आपको ईमेल्स पे जाना पड़ेगा। टॉप पे you can see we have emails, emails पे आपको जाना है। देन मेरे तो देखो ना इतने सारे ईमेल भरे पड़े, तो आप मेरा बेसिकली कोडिफायर मेरी कंपनी का नाम है, तो कोडिफायर पे मैं आया, ये you can see Codifier dot com, ठीक है। एट द रेट करके आएगा, जो भी होगा आप इसके आगे कुछ भी लगा सकते हो, आपकी मर्जी। Thapa at the rate Codifier dot com, my viewers at the rate Codifier dot com, कुछ भी हो आपको मैनेज पे क्लिक करना है। तो अब कोडिफायर के आगे मैं ऑलरेडी इतना कुछ बना चुका हूँ, तो ये तीन अकाउंट्स मैं ऑलरेडी क्रिएट कर चुका हूँ, आप कितना भी क्रिएट कर सकते हो।
कॉन्टैक्ट वाले को मैं ऑलरेडी अपने Gmail से कनेक्ट कर चुका हूँ। मैं अब ये जो मार्केटिंग वाली जो टीम है उसका मैं कनेक्ट करना चाहता हूँ मेरे Gmail से, ठीक है। कैसे करूँगा देखो, तो ये जो है यहाँ तक अभी फिलहाल आपके आके रुकना है। And on the left hand side आप देख सकते हो here we have connect apps and then devices, यहाँ पे आ, आ जाइए सिंपल, ठीक है। अब एक चीज़ याद रखना, ये जो चीज़ है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये, ये मैनुअल कॉन्फ़िगरेशन जिसमें आपका ये एस एम टी पी, ठीक है, एंड then आपका पी ओ पी, एक है आपका गाइस भेजने का, एक रिसीव करने का, जो भी हो, एंड पोर्ट नंबर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अभी इतना आप आ गए, परफेक्ट, ठीक है। अब आपको अपने Gmail आईडी पे जाना है, लॉगिन करना है जिस पे आप उसको ऐड करना चाहते हो। देन आप एकदम टॉप पे देख सकते हो over here we have this gear icon, आपको यहाँ पे सिंपली क्लिक करना है। Then we have this see all settings यहाँ पे, ठीक है, इस पे आपको क्लिक करना है, परफेक्ट। द मोमेंट आप सी ऑल सेटिंग्स पे आते हो, टॉप पे आप देख सकते हो अकाउंट्स एंड इंपोर्ट, इस पे आपको क्लिक करना है। द मोमेंट इस पे आपने क्लिक की, आप ऑलरेडी देख सकते हो कि यहाँ पे मैंने uh, ये देखो ना, ये देखो contact at the rate Codify dot com मैंने ऑलरेडी ऐड कर रखा है। मैं अब एक और ऐड करूंगा यहाँ पे, कैसे, add another email address, add another email address किधर, सेंड मेल एज वाले में आपको इस पे आना है, ठीक है, इस पे आपको क्लिक करना है। तो इस पे मैंने क्लिक कर दिया, ऑलराइट। सो एक पॉपअप आता है जहां पे आपको आपका नाम एंड आपको आपका ईमेल एड्रेस ऐड करना है। अब कौन सा ईमेल एड्रेस, ऑब्वियसली ये वाला ईमेल एड्रेस। मैं वापस आ, चलता हूँ, बेसिकली जो मैं एक सेकेंड बैक चलता हूँ मैं, ये वाला, ये वाला, ठीक है, इसको मैंने कर ली कॉपी, ठीक है। मैं यहाँ पे आता हूँ, मैंने पेस्ट कर दी। अब ये next step, alright. Now S M T P का सर्वर आपको ऐड करना है, यूजर नेम है एंड देन पासवर्ड है। आई होप आप लोगों को दिख रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। And we have a port over here, तो आपको ये एस एम टी पी सर्वर का आ, वो एड्रेस, पोर्ट, यूजर नेम है आपका वो ईमेल आईडी एंड पासवर्ड आप अपना ऐड कीजिए। एंड एक्चुअल में जो Hostinger का वो वाला, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं वापस एक बार आ, एक काम करता हूँ, पहले इसी को ही ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। एंड वापस इस पर मैं चलता हूँ, connect apps and device, here we have this S M T P. तो गाइस ये अगर आप Hostinger के थ्रू कर रहे हो तो आपका भी यही रहेगा एंड पोर्ट रहेगा 465, तो पेस्ट पोर्ट रहेगा 465। सो अब आपको पासवर्ड ऐड करना है, ठीक है, एंड सिक्योर्ड कनेक्शन और ठीक है, ऐड अकाउंट कर देता हूँ मैं। ऑलराइट गाइस, तो ये मेरा हो गया है, ठीक है। नाउ अब यहाँ पे एक चीज़ देख सकते हो, इन्होंने बोला है कॉन्ग्रेचुलेसन, ठीक है, we successfully located your other, जो भी हो ये बता रहे इन्होंने एक वेरिफिकेशन के लिए आ, ये देखो marketing at the rate Codify dot com पे एक मेल इन्होंने, इन्होंने सेंड किया है वेरिफिकेशन के लिए। तो इसको मैं क्लोज कर देता हूँ।
ठीक है, अभी आपको क्या करना होगा ध्यान से देखिए, वापस बैक आइए, ठीक है। यहाँ पे जो दिख रहा है ये देखो वेब मेल, ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये आपका वेब मेल है, आपका मार्केटिंग वाले पे क्लिक कीजिए। अब इस तरीके से आप यहाँ पे लॉगिन कर लीजिए, ठीक है। तो मैं लॉगिन कर लेता हूँ एंड ये मेरा हो गया लॉगिन। यहाँ पे आप देख सकते हो मुझे एक मेल आया हुआ है Gmail कंफर्मेशन, ठीक है। इस पर मैं क्लिक कर रहा हूँ एंड ओवर here मुझे इस पर बस क्लिक कर देना है। The moment ये मैं करता हूँ एंड बूम गाइस, जस्ट मुझे अब कंफर्मेशन वाला पार्ट आया हुआ है, आप देख सकते हो बहुत क्लियरली ओवर here इस तरीके से, ठीक है। ये जो कंफर्म है इस पर मुझे क्या करना है, क्लिक करना है, तो मैं कंफर्म पे क्लिक कर देता हूँ एंड दिस इज इट. तो अब एटलीस्ट मैं अपने Gmail आईडी से you know directly अब मैं किसी को भी मेल शेयर कर सकता हूँ, ये marketing at the rate Codify dot com के नाम से, मुझे अब वहाँ पे जाने की नीड नहीं है, ठीक है। पहला पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया। सेकंड पार्ट ये है कि ठीक है, अगर कोई आपको कुछ इस पर्टिकुलर ईमेल आईडी पे अगर, अ, मेल शेयर कर रहा है या कर रहा है तो उसको लाइक वापस आपको Hostinger पे ही जाना पड़ेगा उसको देखने के लिए। तो आप ये चाहोगे कि भाई अगर मैं Gmail से भेज पा रहा हूँ तो क्या मैं वही रिप्लाई कोई अगर मुझे करता तो मैं Gmail पे ही देख सकता हूँ या नहीं, तो वो अब आपको देखने वाले के लिए, ठीक है। तो उसके लिए वापस आपको Hostinger पे जाना है, ठीक है। वेरीफाई ईमेल ऑल राइट, ये तो हम कर चुके हैं। सो ये वाले पार्ट पे आना है, वापस Gmail के सेटिंग पे आइए, ठीक है। सो now guys उसके लिए क्या करना होगा, देखिए वापस इधर ही आइए, ठीक है। वापस ऑल राइट, हम ऑलरेडी उधर ही है। मैं इसको एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ बस, तो मैं इसको एक बार रिलोड कर देता हूँ। एंड गाइस अब आप देख सकते हो कि Vinod Thapa marketing at the rate Codify dot com and ये मेरा ये भी ऐड हो गया। सी ये कॉन्टैक्ट तो था ही था मेरा, मार्केटिंग भी मैंने ऐड कर दी, मेरा काम हो गया परफेक्ट। नाउ अब यहाँ पे एक और चीज़ है, check mail from other accounts. देखो ऑलरेडी एक मैंने ऐड कर रखा है मेरा कॉन्टैक्ट वाला, अब मुझे ऐड अ मेल पे जाना पड़ेगा, ये पर्टिकुलर सेक्शन पे आना है ताकि अब आप उस मेल को रिसीव कर सको डायरेक्टली यहाँ पे। तो add a mail account, again we have this popup, ठीक है। बाय डिफॉल्ट आपका ऑटोफिल होके आया हुआ है, नेक्स्ट करना है ईमेल एंड यहाँ पे import Gmails from my other accounts, okay next कर दिया हमने। अब यूजर नेम है, पासवर्ड है, पीओपी सर्वर का आपको वैल्यू एंड देन पोर्ट लिखना है, ठीक है। तो uh, सबसे पहले ये वाला पार्ट मैंने फिल कर दी, ऑटोमेटिक हो गया, बहुत अच्छी बात है। मैं यहाँ पे आऊँगा, uh, मैं यहाँ पे आने के बाद वापस कनेक्ट ऐप्स एंड डिवाइस पे जाऊँगा। हेयर वी हैव पीओपी, आप बहुत क्लियरली देख सकते हो यहाँ पे, एंड आपका भी यही रहेगा। तो इसको कॉपी करना है एंड 995 पोर्ट आपको याद रखना है, ठीक है। So let's go over here, कहाँ गया, I think it's a popup, जी हाँ यहाँ पे तो इसको मैंने पेस्ट कर दी pop dot Hostinger dot com and port was I guess, uh, 995 ही था, I guess 995, या इट्स अ 995। एंड, uh, यहाँ पे हम चलते हैं। अब इस पे देखो, always use a secure connection, obviously we need a secure connection and label incoming message जो भी आएगा हमें मार्केटिंग एट द रेट, ये मैं आपको बताता हूँ क्या है ये, आ, थोड़ी देर में बताता हूँ, लेबल करना जरूरी है। एंड ऐड अकाउंट पे आपको क्लिक कर देना है, दिस इज इट। तो द मोमेंट आप इतना करते हो, अगेन आपको एक कंफर्मेशन मेल गया होगा आपके, आ, Gmail पे, ठीक है। आ, तो वापस आप inbox पे आइए एक बार एंड गाइस आप बहुत क्लियरली देख सकते हो यहाँ पे आपको एक Gmail का दिखाई दे रहा है, इस पे मैं क्लि-, आऊँगा एंड यहाँ पे ये वाला जो एक लाइन है बस आपको इस पे क्लिक कर देना है। सो द मोमेंट ये करते हो अगेन आपको वही कंफर्मेशन वाला मेल आ गया यहाँ पे वापस से, राइट। तो कंफर्म पे क्लिक कर देना है and boom guys see this is it, खत्म। मैंने आपको सबसे पहले ये दिखाया कि कैसे आप वो ईमेल आईडी को ऐड कर सकते हो ताकि अब आप Gmail के थ्रू मेल शेयर कर सको यूजिंग अपना ही कोडिफायर वाला। एंड देन मैंने अब ये दिखाया है सेकंड पार्ट में कि कैसे आप कोई अगर आपको उस मेल आईडी पे रिप्लाई कर रहा है तो उसको भी आप Gmail पे ही देख लो, मतलब अब आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, अब आपका ये काम हो गया। तो मैं inbox पे आऊँगा एंड खत्म है। देखो थोड़ी देर पहले मैंने आपको एक चीज़ कहा था कि लेबल एज मार्केटिंग, मतलब वो तो नाम मैंने रखा था, वरना लेबल मतलब ये देखो, क्योंकि मेरा एक तो ये ऑफिशियल Gmail आईडी भी है, मैंने इसमें contact at the rate Codify dot com वो भी ऐड कर दिया और साथ ही साथ मैंने marketing at the rate Codify dot com वो भी ऐड कर दी। तो जब तीनों में अगर मुझे रिप्लाई आएगा सेम आईडी पे, समझ रहे हो, तो मुझे कैसे पता चलेगा कि किस यूजर ने मुझे, अ, Thapa Technical डॉट कॉम पे डाला है कि contact at the rate, uh, Codifier पे डाला है कि marketing at the rate Codifier, किस पे मुझे मेल आया है। तो अब मुझे पता चल रहा है अच्छा ये वाला जो मेल है marketing at the rate Codify dot com पे आया है, ये वाला जो मेल है मुझे contact at the rate Codify dot com पे आया हुआ है, एंड ये वाला जो मेल आपको दिखाई दे रहा है ये मुझे नॉर्मल मेरा जो ऑफिशियल Gmail आईडी है उस पर आया हुआ है। सो या गाइस दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। नाउ स्पेशल घड़ी आ गई है जहाँ पे मैं आपको ये बताने वाला था कि गाइस अगर आप एक सर्वर बाय करने का सोच रहे थे अपने फ्रीलांस करियर के लिए, अपने स्टार्टअप कंपनी के लिए, या अपने खुद के पोर्टफोलियो बनाने के लिए, या कॉलेज में किसी प्रोजेक्ट को होस्ट करने के लिए, देन गाइस देखिए सर्वर आपको बाय करना ही पड़ेगा। एंड मैं पिछले चार सालों से Hostinger का यूज़ कर रहा हूँ, इसका प्राइस एकदम मिनिमम है, एकदम लोएस्ट है with best services. And the best part, इन्होंने रिसेंटली मुंबई में अपना एक न्यू डेटा सेंटर खोला जिससे आपकी जो, अ, स्पीड है वेबसाइट की यूँ क्विक होने वाली है। एंड प्राइस तो लोएस्ट है ही है, उसके ऊपर से आया भाई स्पेशल कूपन कोड जहाँ पे अगर आप कोई भी वेब प्लान, अ, या वेब होस्टिंग सेलेक्ट करते हो, there guys will get extra ten percent discount. देखो यहाँ पे have a coupon code, right, price कितना दिखा रहा है, सात हज़ार दिखा रहा है, वो भी चार साल के लिए, जो कि चार साल बहुत होता है गाइस, है ना। मैं अगर यहाँ पे लिख देता हूँ इस तरीके से सिंपल THAPA7 एंड मैं अप्लाई कर देता हूँ। ये सिर्फ 7100 कुछ था, ये देखो 6000, मतलब 1000 का discount on the, on the spot guys. 4 साल के लिए 6400 में आपको वेब होस्टिंग मिलना, वो भी प्रीमियम वाला, जिसमें free S S L, free domain, free WordPress, free A I website builder, 24/7 का चैट सपोर्ट, मतलब क्या कुछ नहीं है इसके अंदर। एंड चलो अगर आपको ये थोड़ा ज़्यादा लगता है भी, एक, एक साल के लिए आप ट्राई कर लीजिए, एक साल के लिए सिर्फ 2300, सिर्फ 2300 में 1 ईयर का वेब सर्वर आपको मिल रहा है, सब कुछ आपको फ्री मिल रहा है guys. This is the best opportunity, मैं बता रहा हूँ, मिस नहीं कर सकते आप इसको, ठीक है। तो इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड THAPA7 कूपन कोड को ऐड करना बिल्कुल मत भूलिए, ये आप ही के लिए ही है, नो मैटर व्हाट आपको बाय करना ही पड़ेगा। आप मेरा कूपन कोड ऐड करते हो तो ऊपर से 10% का डिस्काउंट, एंड अगर आप मेरे लिंक से बाय करते हो तो गाइस मुझे भी थोड़ा अच्छा लगेगा, है ना। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड आज के वीडियो में कितनों का सक्सेसफुली ईमेल कनेक्ट हो गया है, let me know in the comment section. And अगर किसी का कुछ प्रॉब्लम आ रहा है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं हूं आप लोगों की हेल्प के लिए। एंड मैंने कंप्लीट सीरीज अपलोड किया हुआ है पूरा Hostinger के ऊपर, बाय कैसे करना है, कैसे एक्सेस करना है, free email, S S L certificate and all सब कुछ है, होस्ट कैसे करना है, प्लीज़ इसको Playlist को जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड गाइस, uh, वीडियो पसंद आए तो लाइक, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर। मिलता हूँ मैं अब आपको कल की वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.